मार्वल में वो बात नहीं रही। तो हेलो, मेरा नाम है मीर, आप देख रहे हो MiR Explain. MCU की अब तक की epic movie Avengers Endgame जो हमें देखने को मिली 2019 में, और उस टाइम MCU बहुत पीक पर था, क्योंकि ये वो मूवी थी जिसमें हमें MCU का हर वो कैरेक्टर्स देखने को मिला इन्फिनिटी सागा में जो था, जैसे कि Ironman से लेके Ant Man, Doctor Strange, Spiderman और गार्डियंस की टीम भी हमें देखने को मिली, और भी बहुत सारे हीरोज हमें इस मूवी में देखने को मिले। और फिर वो विलन जिसका वेट फैंस 2012 से कर रहे थे, यानी Thanos. अब सवाल ये आता है कि Avengers Endgame के बाद मार्वल का डाउनफॉल क्यों स्टार्ट हुआ। मार्वल ने ओरिजिनल सिक्स को एक तरीके से MCU से गुड बाय कर दिया था एंड गेम के बाद, और फिर इसके बाद क्या हुआ, हमें आज तक मार्वल ने ना तो कोई एवेंजर लेवल मूवी दिखाई और ना ही कोई अच्छा लीडर मिला जो कि एवेंजर्स को अब तक लीड कर सके। और यहाँ बात मैं स्पाइडरमैन नो वे होम जैसी मूवी और लोकी जैसे टीवी शो की मैं बिल्कुल नहीं कर रहा। तो बात यह है कि मार्वल में अब वो बात क्यों नहीं रही यार। एंड गेम मूवी से पहले मार्वल की मूवी में हमें लीडर्स देखने को मिलते थे, जस्ट लाइक Ironman और Captain America जैसे। सबसे पहले हमें मार्वल ने टोनी स्टार्क से मिलाया जो कि इररिस्पॉन्सिबल, रिच और प्लेबॉय टाइप का बंदा था, और फिर मार्वल ने उसकी स्टोरी ऐसी सेट की कि वो लोगों को पसंद आने लगा। किस तरीके से इररिस्पॉन्सिबल बंदा रिस्पॉन्सिबल बना, जब वो किडनैप हुआ उसने अपनी गलतियों से सीखा और वो Ironman बना, और वो एक टाइम पर अपना सेक्रीफाइस करने को रेडी था न्यूयॉर्क सिटी को बचाने के लिए। टोनी वक्त के साथ साथ पावरफुल होता गया और फैंस का भी फेवरेट बन गया। अब इसी तरह मार्वल ने हमें Ironman को दिखाने के बाद Captain America जैसे कैरेक्टर से मिलवाया, जो कि टोनी स्टार्क से बिल्कुल अपोजिट था। स्टीव हर वक्त रेडी रहता था सेक्रीफाइस के लिए, और उसको जब उसकी पावर्स मिली उसने ऐसा किया भी, अपना सेक्रीफाइस दिया। काफ़ी अरसे तक वो बर्फ़ में फ्रीज रहा, और काफ़ी टाइम बाद जब स्टीव की बॉडी बर्फ़ से निकाली गई तो उसके बाद भी उसने अपना वो काम अंजाम दिया और उसने एवेंजर्स को लीड किया एक अच्छे लीडर की तरह। और Avengers Endgame के बाद से अब तक हमें इन दोनों के जैसा कोई भी लीडर नहीं मिला है, जो कि Captain America की जगह अभी सैम विल्सन ने ली है। वो खुद कंफ्यूज है कि वो Captain America है या नहीं है। और एक रीज़न डाउनफॉल का ये भी हो सकता है कि अब मार्वल उन एक्टर्स को कास्ट करता है जो कि पहले से पॉपुलर होते हैं, जबकि पहले ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। मार्वल उन लोगों को कास्ट करता था जिनकी एक्टिंग स्किल अच्छी होती थी, जैसे कि R D J, Chris Evans, Chris Hemsworth. ये तीनों भी मार्वल में आने से पहले इतने पॉपुलर नहीं थे, बट इनकी एक्टिंग स्किल कमाल की थी जब भी मार्वल ने इनको अपनी मूवीज में कास्ट किया था। और अब मार्वल में बिल्कुल ऐसा है कि बस पॉपुलैरिटी और ब्यूटी को ऐड किया जा रहा है मार्वल के नाम पे। और हाँ, ज्यादातर फैंस का ये भी कहना है कि एंड गेम के बाद से MCU अब MCU नहीं बल्कि बन गया है, क्योंकि यहाँ फीमेल कैरेक्टर्स अब बहुत हो गए हैं एज अ लीड एक्टर्स, और मेल सुपर हीरो को भी रिप्लेस कर रहा है MCU, जैसे कि Ironman की जगह दे दी है अब इन लोगों ने आयरन हार्ट को, जो कि फैंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इसी तरीके से Captain America को इन्होंने रिप्लेस कर दिया है कैप्टन कार्टर से, और Thor को इन्होंने रिप्लेस कर दिया है माइटी Thor से, जो कि जेन फोस्टर है। और इसी तरीके से हल्क के रिप्लेसमेंट में ये लोग लिया है she Hulk को, और लास्ट हीरो है हमारा होका है, उसकी जगह इन्होंने दे दी है कैट बिशप को। I think यही रीजन है MCU के डाउनफॉल के। बाकी और क्या रीजन हो सकता है आप मुझे कमेंट में बताना।